नमस्कार सभी किसान साथियों का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel active farmer पे। किसान साथियों, आज अपने बात करेंगे भी धान के अंदर जो सरसों की खड़ है उसका क्या उपयोग है, किस प्रकार से अपने को उपयोग करनी चाहिए। यह एक अपने कम खर्च के अंदर एक अच्छा मतलब फसल की हरा भरा रखने में, उसकी फुटान करने के लिए, उसको मतलब बढ़वार करने के लिए, उसके अंदर कीड़ों से मुक्त करने के लिए, फसल को ऑर्गेनिक मतलब मैटर देने के लिए और ऑर्गेनिक कार्बन पूरा करने के लिए बहुत ही अच्छा मतलब सिस्टम होता है। सरसों की खड़ काफ़ी किसान भाई यूज़ करते हैं। इसका यूज़ करने का तरीका क्या है, इसको कितनी मात्रा में यूज़ करना है और कब यूज़ कर सकते हैं, किस स्टेज के अंदर धान के अंदर यूज़ अपने कर सकते हैं। आज अपने टोटली इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। वीडियो आप पूरी देखना, वीडियो अच्छी लगे तो दूसरे किसान भाइयों तक शेयर भी कर दें और जो लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले किसान साथियों अपने बात करेंगे भी सरसों की खड़ को उपयोग किस प्रकार से करना है और किस स्टेज के अंदर यूज़ करना है। सबसे पहले तो अपने को अच्छी जो गाड़ी की जो सरसों की खड़ होती है वो लेनी है मार्केट से, जिसके अंदर ऑयल परसेंटेज अच्छी हो। और उसके बाद में अपने को वो सरसों की खड़ लेके प्रति एकड़ के हिसाब से अपने को 10 किलो सरसों की खड़ अपने को लेनी है। प्रति एकड़ के हिसाब से 10 किलो खड़। उसको क्या करना है, कुछ लोग तो उसको क्या है चक्की से पिसवा कर और उसका मतलब छिट्टा लगा देते हैं। तो अपने को ये छिट्टा नहीं लगाना है, उसके अंदर ये प्रॉपर काम नहीं करती है, उसका ये कार्बन है वो मतलब सॉल्यूशन है वो अच्छे से तैयार नहीं होता है। तो अपने को सबसे पहले सरसों की खड़ लेनी है, 200 लीटर ड्रम लेना है पानी का, जहाँ पे अपना ट्यूबवेल हो, ट्यूबवेल के आप नज़दीक जहाँ पे अपना पानी चलता है, खड़ा होता है अपना, वहाँ पे रख ले। 200 लीटर का ड्रम होगा जिसमें पानी आएगा करीबन 170 से 75 लीटर। आप उसके अंदर 10 किलो खड़ है या आप उसके अंदर डोज उसकी कर लो ढाई एकड़ की, 25 किलो या 30 किलो डाल लो तीन एकड़ के हिसाब से। उसके अंदर डाल के 170 लीटर पानी और उसके अंदर उसके अंदर आप 5 किलो गुड़ डालो, ये आपका सॉल्यूशन है वो तैयार होगा तकरीबन तीस, तीन एकड़ का। तो इसको आप अच्छी तरह से लिक्विडेशन को इसको तैयार कर लो आप। इसके अंदर गुड़ है वो आप सस्ता ले सकते हैं बीस तीस रुपए किलो के हिसाब से। सरसों की खड़ अच्छी लेनी है, पानी लेना है। थोड़ा सा आप कोशिश करें भी जहाँ पे आप रख रहे हो वहाँ पे उसकी छाँव होनी चाहिए, किसी पेड़ की, नीम की या जो भी है, टाली है, जो भी उसकी छाँव होनी चाहिए। इसके बाद में कम से कम अपने को दिन में एक बार इसको हिलाना है और आप सात से आठ दिन, दस दिन, पंद्रह दिन के अंदर अच्छे से सॉल्यूशन तैयार हो जाएगा। जब भी आपकी फसल ट्रांसप्लांट के 10 से 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन, 30 दिन तक आप इसे चला सकते हैं। तो ये सॉल्यूशन चलाने से अपने को क्या होगा, सरसों की खड़ के अंदर अच्छे मतलब nitrogen, phosphorus, potash, sulphur, magnesium, manganese, zinc, काफ़ी प्रकार के न्यूट्रेंट होते हैं, जिससे कि अपने को फसल को न्यूट्रेंट की पूर्ति होती है। उसके साथ साथ जैसे गुड़ है, गुड़ के अंदर भी काफ़ी जो है न्यूट्रिएंट अवेलेबल होते हैं। तो फसल के अंदर ऑर्गेनिक कार्बन पूरा होगा तो उसका पीएच लेवल भी डाउन होगा और उसके साथ साथ उससे फसल के अंदर जो उर्वरा शक्ति अच्छी होगी तो अपना प्रोडक्शन भी अच्छा आएगा। तो अपने को सॉल्यूशन यही है भी इसका घोल बना के फिर ही पानी के साथ चलाएं, तो इससे अपने की उपज के अंदर आप पैदावार देखेंगे तो कम से कम दो से तीन क्विंटल धान के अंदर पैदावार का फ़र्क पड़ेगा। तो आप ये सॉल्यूशन ज़रूर चलाएं। आपको खड़ मार्केट से चालीस से पचास रुपये, चालीस रुपये, तीस रुपये आपको मिल जाएगी। डेढ़ सौ रुपये एकड़ का खर्चा होगा आपका, तीन सौ रुपये सॉरी एकड़ का खर्चा होगा और आपका अच्छा मतलब एक मतलब डोज लगेगी फसल के अंदर। तो किसान भाइयों, ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो दूसरे किसान भाइयों तक शेयर कर दें। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को कर दें सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।